नमस्कार दोस्तों, इस टॉपिक पर मैं वीडियो कई महीनों से बनाना चाह रहा था, आज फाइनली मौका मिला है। बहुत ही जरूरी और इंटरेस्टिंग टॉपिक है देश की डेवलपमेंट के लिए, देश के लोगों की डेवलपमेंट के लिए और आप सबकी Health के लिए। मुझे लगता है ये one of the best uses है जो मैं अपने इस प्लेटफॉर्म का उठा सकता हूं कि मिलियंस में आप लोग इस वीडियो को देखोगे और आप सबकी पर्सनल Health के लिए ये बहुत बेनिफिशियल होगा। बात क्या है दोस्तों, हमारी सरकार की ministry of health and family welfare ने पिछले साल एक बढ़िया रिपोर्ट निकाली थी देश की Nutrition को लेकर। इसका नाम है comprehensive national nutrition survey. 2016 से लेकर 2018 के बीच में कराया गया था देश की जनता पर, यह देखने के लिए कि अलग-अलग states में अलग-अलग एज ग्रुप्स के Indians में क्या-क्या deficiencies हैं, किसको Vitamin A की डेफिशिएंसी है, किसको विटामिन डी की डेफिशिएंसी है, किसमें Iron की डेफिशिएंसी है, जिससे मुझे लगता है ये कंक्लूजन निकाले जा सकते हैं कि किस स्टेट में लोगों की डाइट में किस चीज की कमी है और कहां हम सब अपनी डाइट को और बैलेंस्ड बना सकते हैं और पूरा कर सकते हैं और एक दूसरे की स्टेट से सीख सकते हैं। क्योंकि कुछ states में Iron की डेफिशिएंसी है, कुछ states में Vitamin A की डेफिशिएंसी है, तो कहां हमारी डाइट में कमी है ये जानना ना सिर्फ बहुत इंटरेस्टिंग होगा बल्कि हम सब के लिए बहुत यूजफुल भी होगा। हम इसे डेली लाइफ में अप्लाई भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो को दोस्तों मैंने बनाया है एक न्यूट्रिशनिस्ट के साथ मिलकर इस सारी रिपोर्ट की फाइंडिंग्स को दिखाने के लिए। ये जो comprehensive national nutrition survey है, CNNS, ये देश का अभी तक का सबसे बड़ा माइक्रो न्यूट्रिएंट सर्वे है जो कराया गया है। एक लाख से ज्यादा बच्चों पर और एडोलेसेंस पर किया गया। 2500 से ज्यादा लोगों ने सर्वे कंडक्ट किया acros 30 डिफरेंट states और ऑलमोस्ट हर डिस्ट्रिक्ट में इंडिया के इन्होंने ये सर्वे कंडक्ट किया है। थ्रू पहले थोड़े बेसिक्स में आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। हम सब जानते हैं कि ओबेसिटी एक टाइप की प्रॉब्लम होती है, किसी का अगर वजन ज्यादा हो, ओवरवेट होना। लेकिन मैल Nutrition दोस्तों कई तरह का हो सकता है। एक होता है ओवरवेट होना, एक होता है Underweight होना, आपकी एज के हिसाब से अगर आपका वेट कम हो। एक होता है स्टंटिंग, आपकी एज के हिसाब से अगर आपकी हाइट कम हो। एक होता है वेस्टिंग, अगर आपकी हाइट के हिसाब से आपका वेट कम हो। इंटरेस्टिंग चीज यह है दोस्तों कि आप ओवरवेट भी हो सकते हो, ओबीस भी हो सकते हो और साथ-साथ स्टंटेड भी हो सकते हो। यानी आपके एज के हिसाब से आपका वेट ज्यादा है लेकिन हाइट कम है। इसे डबल बर्डन कहा जाता है। यह हो सकता है अगर आपकी डाइट बहुत खराब हो तो। तो इस सर्वे ने बताया कि 10 से 19 ईयर के एज ग्रुप में पूरे देश भर में 26.4% बच्चे स्टंटेड हैं, 4.1% बच्चे ओवरवेट हैं और 0.8% बच्चे डबल बर्डन से गुजर रहे हैं। स्टेट वाइज हम देखें तो तमिलनाडु, गोवा और दिल्ली में सबसे ज्यादा परसेंटेज ओवरवेट बच्चों की है, 12 से 14% के बीच में। लेकिन जिन states में सबसे कम है, जैसे कि बिहार, उत्तर प्रदेश में, झारखंड में, वहां पर Underweight परसेंटेज बच्चों की ज्यादा है। तो ये डिटेल, ये जो डेटा है हमें ज्यादा कुछ बता नहीं रहा है, ये सिर्फ एक इन जनरल मैल Nutrition और पॉवर्टी का रिलेशन बताने लग रहा है। ज्यादा इंटरेस्टिंग ये होगा जानना कि किस स्टेट में किस चीज की डेफिशिएंसी है लोगों की डाइट में।
सबसे पहले हम बात करते हैं एनीमिया की। ये होता है लो हीमोग्लोबिन की कॉन्सेंट्रेशन होना आपकी बॉडी में। इसकी वजह से आपको फटीग हो सकता है, वीकनेस हो सकती है, थकान हो सकती है, आपका इम्यून सिस्टम वीक हो सकता है और ये कई रीजंस की वजह से हो सकता है। आपकी डाइट में Iron की कमी हो, बी ट्वेल्व की कमी हो या फोलेट की कमी हो, जेनेटिक्स भी हो सकते हैं इसके पीछे रीजंस। तो रिपोर्ट ने बताया है कि वेस्ट बंगाल और त्रिपुरा में ये सबसे ज्यादा देखने को मिलता है 10 से 19 साल की एज ग्रुप में। मैंने बात करी Nutritionist Amrita से इसके बारे में और जानने के लिए कि लोग इसको अवॉइड करने के लिए क्या ले सकते हैं।
तो अनीमिया Nutrition के हिसाब से ज़्यादातर जिन लोगों को होती है वो वेजिटेरियंस में होती है, क्योंकि Iron जो रहता है खाने में आ, हमारे बॉडी में we are better able to absorb it जब वो नॉन वेजिटेरियन खाने से आता है।
अच्छा। हम्म।
तो अगर अनीमिया होता है लोगों को Iron के डेफिशिएंसी की वजह से, और अगर हमें खाने में फोकस करना हो तो जो लोग नॉन वेज खाते हैं they can focus on organ meats
हम्म। okay.
like liver, like I said. And अगर आप वेजिटेरियन हो तो your best sources of iron are from seeds.
हम्म।
तो कोई भी जो भी सीड्स you know available आपके लिए आप वो ले सकते हैं।
अच्छा। फॉर एग्जाम्पल किस तरह की सीड्स?
और वेजिटेरियंस के लिए तो आप फ्लैक्स सीड्स ले सकते हैं, जैसे अलसी बोलते हैं उनको, uh, सब्जा सीड्स खा सकते हैं, सनफ्लावर सीड्स ले सकते हैं, चिया सीड्स ले सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और हम खाना पकाने आ, कच्चा भी खा सकते हैं, इसको पानी में डाल के भी खा सकते हैं, इसका पाउडर बना के रोटी के आटे में भून के खा सकते हैं।
और ये किस टाइप के खाने में डाल के खा सकते हैं? हम्म। हम्म।
यहां एक और बड़ा इंटरेस्टिंग कंक्लूजन उभर के आता है। अगर आप ये चार्ट देखोगे, एज ग्रुप वाइज मेल और फीमेल में कितने परसेंटेज बच्चों को एनीमिया होता है। एज 10 तक तो मेल और फीमेल का चार्ट सिमिलर सा ही रहता है, लेकिन जिसके बाद जाकर फीमेल्स में एनीमिया के परसेंटेज कहीं ज्यादा बढ़ जाती है एज कंपेयर टू मेल्स। ये होता है मेंस्ट्रुएशन की वजह से। प्यूबर्टी के बाद फीमेल्स में ब्लड लॉस होता है, जिसकी वजह से उनकी बॉडी में ज्यादा Iron लॉस हो रहा है, तो उन्हें इस चीज को कॉम्पनसेट करने के लिए और ज्यादा Iron रिच फूड्स खाने की जरूरत है। ये चीज रियलाइज करनी बहुत जरूरी है क्योंकि यही रीजन है कि एज 19 के लिए 50% फीमेल्स को एनीमिया है, लेकिन सिर्फ 10% मेल्स को एनीमिया है। दूसरा, डायरेक्टली Iron Deficiency की ही बात करते हैं। ये पंजाब, राजस्थान, गुजरात में सबसे ज्यादा है। स्पेसिफिकली पंजाब में 45% बच्चों को in the age group of 10 to 19 Iron Deficiency है। और सबसे अच्छी states इसके रिगार्ड में है झारखंड, मिजोरम और असम, जहां पर यह परसेंटेज 10% के अराउंड है।
खाली प्रॉब्लम क्या रहता है कि इनको जब विटामिन सी रिच Food से कंबाइन करके खाते हैं तो Iron का अब्जॉर्प्शन ज़्यादा अच्छा रहता है। तो जनरली जनरली आप यू नो विटामिन सी सोचते हैं तो हम जनरली सिट्रस फ्रूट्स के बारे में सोचते हैं, जो भी फ्रूट खट्टे होते हैं उनमें विटामिन सी रहता है।
ओ अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
कैप्सिकम रहता है जो लाल वाला या ऑरेंज वाला, इन सब में विटामिन सी हाई रहता है हम जब इनको कच्चा खाते हैं।
हम्म।
तो जनरली आप जब कोई भी सीड का प्रेपरेशन खाते हैं उनको कोई भी विटामिन सी प्रेपरेशन के साथ खाएं।
हम्म। ठीक है, ऑरेंज, लेमन या इन चीजों के साथ खा लिया जाए।
अगर आप ब्रेकफास्ट में खा रहे हैं फॉर एग्जांपल सीड्स, आप इसको दूध में डाल के पी सकते हैं, या तो अगर एक कच्ची चम्मच खा रहे हैं तो जनरली ब्रेकफास्ट में हम फ्रूट खा सकते हैं उसके साथ।
अच्छा। हम्म।
Iron Deficiency दुनिया भर में one of the most common nutritional deficiencies है। अगर ये किसी बच्चे को होती है तो बच्चे की कॉग्निटिव डेवलपमेंट पे फर्क पड़ता है। तो ध्यान रखिए किस टाइप के Food आइटम्स खाकर आप इस डेफिशिएंसी को अवॉइड कर सकते हैं। इसके बाद आती है Protein Deficiency. इसका मेंशन इस रिपोर्ट में तो नहीं किया गया है, लेकिन 2017 के एक सर्वे ने बताया था कि पूरे देश भर में दोस्तों 73% Indians को प्रोटीन की डेफिशिएंसी है। ये एक बहुत ही बड़ा और शॉकिंग नंबर है।
अगेन आप नॉन वेजिटेरियन हो तो protein is pretty easy to get. कोई भी आपका एनिमल प्रोडक्ट खाएंगे उसमें प्रोटीन रहता है।
हम्म।
वेजिटेरियंस uh, सिर्फ दूध लेते हैं एनिमल प्रोडक्ट्स में, मतलब डेयरी प्रोडक्ट्स लेते हैं, लेकिन आपके सारे मीट्स, आपका चिकन, आपका फिश, इन सब में प्रोटीन रहता है।
हम्म।
और आप इनका छोटा क्वांटिटी खाएंगे उसमें भी आपको काफी ज्यादा प्रोटीन मिलेगा।
हम्म।
Vegetarians on the other hand आपके लिए है डेयरी, मतलब दूध, दही, छाछ, पनीर, ये सब चीजें रहती है, और हमारे दाल्स और बीन्स वगैरह।
हम्म।
लेकिन इन सबको ज्यादा क्वांटिटी में खाना पड़ता है वो सेम अमाउंट ऑफ प्रोटीन मिलने के लिए।
हम्म।
You know, आपको इतना चिकन में जितना प्रोटीन मिलेगा उतना प्रोटीन के लिए आपको शायद लाइक इतनी सारी दाल खानी पड़े, which is not possible to eat.
हम्म। Hmm, hmm, ओके।
जी जी, लेकिन आ, काफी सारे लोग वेजिटेरियंस प्रोटीन सप्लीमेंट्स भी लेते हैं क्योंकि उनको अवेयरनेस है इस चीज के बारे में कि हमें you know ज्यादातर डाइट से नहीं मिलती protein, and it's easier to get it from protein powder because again ये कॉन्सेंट्रेटेड रहता है।
हम्म।
प्रोटीन की डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए देश भर में बहुत से लोग प्रोटीन सप्लीमेंट्स लेते हैं। इसके रिगार्डिंग भी एक शॉकिंग फैक्ट मैं आपको बताना चाहूंगा कि 2015 की एक स्टडी ने बताया था देश भर में 60 से 70% जो डाइटरी सप्लीमेंट्स प्रोटीन के लोग लेते हैं वो फर्जी हैं, फेक हैं, अनअप्रूव्ड हैं और नकली हैं। तो जब भी आप प्रोटीन के सप्लीमेंट्स खरीदते हो इस चीज का ध्यान रखा करो कैसे आप पहचान सकते हो वो असली है या नकली है। पैकेजिंग पर ध्यान दो, जो टेक्स्ट लिखा है पैकेजिंग पर, लेबल्स पर, वो सही तरीके से लिखा है या उसमें कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं। जो लोगो लगा है उस पैकेट पर क्या वो सही लगा है या उसमें कुछ गलतियां हैं। अक्सर जो नकली लोगोज होते हैं, जो फर्जी प्रोडक्ट्स होते हैं, उन पर बहुत गलतियां होती हैं, बड़े आराम से आप पहचान सकते हो। दूसरा यह है कि आप हमेशा रेप्यूटेबल ब्रांड से खरीदो और उन रेप्यूटेबल ब्रांड्स की वेबसाइट से खरीदो। ऐसा नहीं कि अमेजॉन से खरीदो, क्योंकि वहां पर कुछ भी आपको कोई भी फर्जी सामान बेच सकता है। अगर आप एक ब्रांड की वेबसाइट से जाकर खुद खरीदोगे तो वहां पर आपको असली ही सामान मिलेगा, इसकी गारंटी होगी। अब प्रोटीन के बाद आती है Zinc की डेफिशिएंसी। गुजरात, मणिपुर, पंजाब और मेघालय में सबसे ज्यादा Zinc की डेफिशिएंसी है लोगों में। इन states में ऑलमोस्ट 50% एज ग्रुप 10 से 19 के बीच में बच्चों को Zinc की डेफिशिएंसी है। और सबसे अच्छी states इस रिगार्ड में है नागालैंड, मिजोरम और Haryana. इससे आपको हेयर लॉस हो सकता है और डायरिया भी हो सकता है।
So zinc is also very, it's it's very interesting कि आपने ये क्वेश्चन uh, पूछा और ये टेस्ट रिजल्ट में आया भी, because zinc हमारे बहुत कॉमनली सब खाने में मिलती है।
हम्म।
सो, हमारे नट्स, You know nuts में से बादाम, अखरोट, ये सब खाने में हमारे पल्सेस मतलब दाल, बीन, राजमा, छोले, इन सब में रहता है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
हम अनाज की जो भी चीज़ खाते हैं मतलब गेहूं, चावल, इन सब में भी रहता है, मिलती है।
हम्म।
और Zinc Deficiency हम ज़्यादातर उन लोगों में देखते हैं जब कोई ड्रास्टिक डाइट पे चला जाता है और बहुत सारी you know खाने की चीज़ें काट देता है डाइट में से,
ओ अच्छा। हम्म।
उन लोगों को काफ़ी सारी Zinc Deficiency दिखाई देती है। तो ज़्यादातर अगर Balanced Diet खाते हैं तो Zinc हमें खाने में से ही मिल जाना चाहिए।
अच्छा, तो बस अब यही रेकमेंड कर रहे हो कि Balanced Diet ही खानी चाहिए अगर Zinc Deficiency है तो।
अगर
तो जहाँ
Zinc के लिए हाँ।
फिर आती है Vitamin A की डेफिशिएंसी। ये लोएस्ट है राजस्थान, सिक्किम और गोवा में और हाईएस्ट है मिजोरम और झारखंड में।
सो Vitamin A भी ज़्यादातर Iron के जैसा ही है। बॉडी ज़्यादा अब्जॉर्ब करता है जब ये नॉन वेजिटेरियन खाने में से आता है। का ज़्यादातर एनिमल फूड्स में इट्स फाउंड। सो एग्स में, मिल्क में और सारे एनिमल मीट्स में रहता है Vitamin A.
हम्म। हम्म। हम्म।
और वेजिटेरियन खाने में हमारे कलरफुल वेजिटेबल्स जो रहते हैं जैसे कि रेड कैप्सिकम, गाजर, येलो कैप्सिकम, सारे colour you know red yellow orange colour.
हम्म। हाँ, Colourful fruits and vegetables.
So fresh fruits yes, vegetables को एक्चुअली कुक करके खाते हैं तो उससे थोड़ा ज्यादा अब्जॉर्प्शन रहेगा Vitamin A का, क्योंकि Vitamin A एक ऐसा न्यूट्रिएंट है जो फैट में डिसॉल्व होता है।
हम्म।
और फिर आती है विटामिन डी की डेफिशिएंसी। ये one of the only deficiencies है जो अमीर लोगों में और अर्बन लोगों में ज्यादा दिखती है एज कंपेयर टू गरीब लोगों में, क्योंकि वो लोग सनलाइट में कम रहते हैं। हमें सनलाइट से विटामिन डी मिलता है। इनफैक्ट ये एक ऐसी डेफिशिएंसी है जो मुझे खुद भी है, इसके लिए मैं सप्लीमेंट्स लेता हूँ। स्टेट वाइज हम बात करें तो आसाम, तमिलनाडु, मेघालय और नागालैंड में डेफिशिएंसी सबसे कम देखने को मिलती है और पंजाब, उत्तराखंड और मणिपुर में सबसे ज्यादा देखने को मिलती है।
सो वेजिटेरियन खाने में मशरूम्स एक ऐसी वेजिटेबल है जो एक्चुअली विटामिन डी में काफ़ी रिच है।
हम्म। हम्म।
Another strategy is eggs. Eggs are vitamin D content रहता है उनमें।
हम्म।
Animal product again vitamin D रहेंगे उनमें। दूध में थोड़ा शायद विटामिन डी रहता है लेकिन बहुत ज्यादा नहीं।
हम्म। हम्म।
वेस्ट में क्या रहता है, सारे जो डेयरी प्रोडक्ट्स मिलते हैं अमेरिका जैसे कंट्रीज में, उनमें विटामिन डी वो uh, ऊपर से डालते हैं।
ओ अच्छा, externally add करके देते हैं, हाँ।
They end up being vitamin D.
अब ओवरऑल डेफिशिएंसी से हट के बात करें तो एक और बहुत बढ़िया कंपैरिजन इस रिपोर्ट में किया गया है कि किस स्टेट में क्या अलग-अलग टाइप के Food ग्रुप्स कितनी क्वांटिटी में खाए जाते हैं, कहां पर लोग क्या चीज कम खाने लग रहे हैं। बहुत इंटरेस्टिंग है देखना। मिल्क और कर्ड यानी दूध और दही, Haryana इसमें टॉप पर आता है, जिसके बाद राजस्थान, तमिलनाडु, गुजरात में भी बहुत ज्यादा बच्चों को ये दी जाती हैं और छत्तीसगढ़, मिजोरम, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, झारखंड ये बॉटम पे आते हैं। अब, अब ये जो मैं अलग-अलग आपको कंपैरिजन दिखा रहा हूं Food ग्रुप्स के, इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप इन states में रहते हैं तो आपको ये ज्यादा खाना चाहिए, क्योंकि हो सकता है अगर आप मिल्क और कर्ड कम ले रहे हो और उसको कॉम्पनसेट करने के लिए आप मीट ज्यादा खा रहे हो तो आपकी जो डाइटरी रिक्वायरमेंट्स हैं वो फिर भी पूरी हो रही हो। लेकिन ये जनरली ऐसे Food ग्रुप्स हैं जो काफी मेन है। अगर आपकी स्टेट में कम खाया जा रहा है तो मैं रेकमेंड करूंगा कि आपको ज्यादा खाना चाहिए कॉम्पनसेट करने के लिए, ताकि आपकी डाइट और बैलेंस्ड हो सके और वेरिड हो सके। पल्सेस और बीन्स चार्ट में देखिए, तमिलनाडु, ओडिशा, महाराष्ट्र में बहुत अच्छा है ये। मिजोरम, मेघालय, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश काफी पीछे हैं इन चीजों को खाने में। Green leafy vegetables Kerala, Himachal Pradesh, Tripura काफी नीचे आती हैं। तो अगर आप इन states में रहते हैं तो शायद आपको ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाने पर कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए। फ्रूट्स गोवा, दिल्ली, Kerala, तमिलनाडु में अच्छे खाए जाते हैं। बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा इसमें काफी नीचे आते हैं। हालांकि ये चार्ट मैं कहूंगा इसका पॉवर्टी से काफी रिलेशन हो सकता है, क्योंकि जो गरीब लोग होते हैं उनके पास एक्सेस नहीं होता फ्रूट्स खाने का, पैसे नहीं होते फ्रूट्स खरीद के खाने के, तो इसलिए जो पॉवर्टी जिन states में ज्यादा है वो states यहाँ पर बॉटम पे रैंक कर रही हैं। रूट्स एंड ट्यूबर्स, इसमें पंजाब, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश काफी पीछे हैं। ये वो वेजिटेबल्स होते हैं जो सॉइल के नीचे ग्रो करते हैं, जैसे कि आलू हो गया, रेडिश हो गया। और बाकी वेजिटेबल्स में पंजाब, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम बहुत नीचे आते हैं। तो सब्जियां खाने की बहुत जरूरत है इन लोगों को जो इन states में रहते हैं। तेलंगाना, तमिलनाडु, उड़ीसा बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं।
ऐसे तो
तो सब्जियां लोग कम खाते हैं और अ, रोटी और चावल ज्यादा खाते हैं लोग, आपने ये देखा है?
जी जी जी।
अच्छा।
कंपेयर टू कितना रोटी चावल खाते हैं उसके कंपैरिजन में सब्जी की क्वांटिटी काफी कम रहती है।
हम्म। अच्छा।
जनरली क्या होना चाहिए कि आप जितना रोटी या चावल लेते हैं उससे डबल क्वांटिटी सब्जी की रहनी चाहिए, लेकिन हमेशा उल्टा रहता है कि हम डबल क्वांटिटी रोटी चावल लेते हैं और सब्जी की क्वांटिटी कम होती है।
हम्म। हम्म हम्म अच्छा।
चिकन या मीट वेजिटेरियन states में ऑब्वियसली कम खाई जाती है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु उसमें टॉप पर आते हैं। अब ये मैं एक ऐसी चीज कहूंगा जो ज्यादा जरूरी नहीं है, क्योंकि मैं खुद भी वेजिटेरियन हूं, तो इसके चिकन या मीट खाए बिना भी अपनी डाइटरी रिक्वायरमेंट्स पूरी करना पॉसिबल है। हालांकि ज्यादा मुश्किल होता है लेकिन पॉसिबल जरूर है। तो डेयरी को ज्यादा बढ़ाकर किया जा सकता है, और अगर आप डेयरी भी नहीं खाना चाहते, वीगन बनना चाहते हैं, तो थोड़ा और मुश्किल हो जाता है काम, लेकिन पॉसिबल है। फिश और एग्स के लिए भी सिमिलर सा ट्रेंड देखने को मिलता है। Kerala, गोवा, असम, वेस्ट बंगाल में सबसे ज्यादा फिश खाई जाती है। राजस्थान, पंजाब, Haryana ये states हमेशा नीचे आते हैं जो वेजिटेरियन states हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के साथ ताकि सबको पता लगे कि सबकी डाइट्स में किस चीज की कमी हो सकती है और क्या आपको खाना चाहिए अपनी डाइटरी रिक्वायरमेंट्स पूरी करने के लिए, अपनी न्यूट्रिशन को मेंटेन रखने के लिए। बहुत जरूरी है ये। तो चलिए, अगर काम पसंद आया तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं patreon dot com slash Dhruv Rathee पर या यूट्यूब पर मेंबर बन के। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।